दूद में एक डेड़ लीटर दोनों टाइम का मिला के बच्चे को भी देते हैं तो कितना देते हैं इसको ज्यादा या दो ग्राम तीन ग्राम दे रहें तो इसमें भी तैयार होने लगाए और ये परिवर्तन बढ़ गया है ये तो देवड़ा हो गया नमस्कार दोस्तो आरोग्यम के इस चैनल पे आप सभी का मयावनिश में शाष्वागत करता हूँ देखा आपने दोस्तो पेट वेट ने तहल का मचा के रखा है गर्मियों में दूद को कम नहीं होने देता और दूद को बढ़ाता भी है साथ में पेट वेट सरीर में चमक भी लाता है पाचन तत्र सही करता है यह पूरक पोसा का हार नहीं है यह एक ऐसा हार है जो भोजन और उनके हार्मोनल और उनके एंजायमेटिक एक्सन को बढ़ा देता है यह मिनरल्स और केल्सियम का बाप है आईए पूरा वीडियो देखते है दोस्तों यह आरुग्यम टीम से मैं अवनीश मिश्रा हूँ यह भैस को मैंने अभी तक पिछले एक महीने से सियपसी खिला रहा हूँ यह भैस अभी नहाई नहीं है लेकिन उसके बावजूद भी इसमें इतनी बढ़िया चमक है और सरीर इतनी गठ गई है और करीब एक से डेढ़ लीटर दूद बढ़ चुका है अब आईए देखते हैं इसके मालिक से बात करते हैं आखिर ऐसा क्या हुआ इसके साथ और कब हुआ और कब से खिलाया नमस्कार सर क्या नाम है सर आपका राजु दुवे हम यहां ज्हासी जिला है not यह ज्हासी जिले में आपके साथ यहां बैठे हुए है आपके हाथ में CFC है ये CFC आप अपने पसू को कितने दिनों से खिला रहे हैं लगवा एक देड़ महीना हो गया है तो आपको अपने पसू में क्या परिवर्तन दिखा ये तो जानवर में पूरी क्वाल्टी बदल गई हाँ दयार भी होगा हो अच्छा ये हमने पहले जब पहले की फोटो नहीं ह पर मैंने पहले देखा तो अभी देखके इसको पहचान नहीं पाया है इसकी इसकी में चमक भी बड़ी जबरदस्त है तो कितना दूद में भी बृद्धी हुई क्या दूद में एक देड़ लीटर दूदी बढ़ा है दोनों टाइम का मिला के मतलब एक लीटर देड़ ली कि खर्चे से लगभग साथ रुपय की बच्चा और आप ये चोटे जानवर को भी इसके बच्चे को भी देते हैं तो कितना देते हैं इसको ज़्यादा या दो ग्राम तीन ग्राम दे रहे हैं तो इसमें भी तैयार होने लगा है और ये परिवर्थन मढ़ गया है ये तो वीडियो में चल रहे हैं नंबर पे संपर्क करें ये चैनल सब्सक्राइब करें और आप भी आननी किसानों को प्रोच साहित कर रहे हैं अभी तक कितने लोगों को दे चुके हैं लगवक 15 लोगों को तो उन सभी को रिजल्ट आ चुका है बढ़िया रिजल्ट है तो आगे प क्योंकि पहले इसका नाम CFC ही था कंपणी ने इसको अपग्रेट करके और ज़्यादा पावरफुल बना दिया है अगर इसका डिटेल वीडियो देखना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है या उपर आई बटन पे भी बता रहा है दोस्तो यह पिटविट काम कैसे लेट कर देता है दोस्तो किसी भी पशु का डाईजेशन उसके एब्जॉप्शन और एसीमलेशन पर निरबर रहता है लेकिन पेटविट इन तीनों प्रक्रियाओं को सुचारू रूप से करता है यह कोई आहार नहीं है अगर आप उसको मिनरल्स विटामिन्स और भोजन दे रहे हैं तो वह देते रहेंगे साथ में एक चीज और ध्यान रखिएगा खाना खाने के आधे गंटे गंटे पहले दीजिए या खाना खाने के आधे गंटे बात दीजिए और इसके बाद दिन भर उसको पानी और खाने की मात्रा बढ़ा दीजिए अब बात यह होती है कि ये पेटवेट कैसे order करें तो दोस्तो पेटवेट order करने के लिए नीचे एक link डली हुई है जिसमें वीडियो बलाया हुआ है ट्यूटोरियल कि ये पेटवेट का order कैसे किया जाता है दोस्तो उस वीडियो को देखिए और अगर आप आरोग्यम टीम के से ही चैनल पर आते है इसलिए ये चैनल सब्सक्राइब करिए बेल आइकोन जरूर दबाई दीजिए दोस्तो हमें प्रतेक पंचायत पर डिस्ट्रिब्यूटर की आवशकता है वह डिस्ट्रिब्यूटर के सारे legal डाकुमेंट हम बनाने के लिए तयार है केवल उसे प्रोड़क्ट रखना है और बीच बीच में ट्रेनिंग, मीटिंग और सेमिनार से उसकी बिक्री पर हम सपोर्ट करेंगे इसलिए अगर आप डिस्ट्रिब्यूटर बनकर कैरियर बनाना चाते है तो नीचे लिखे नमबर पर संपर्क करिए हम आपका इंतजार कर रहे है आईए मिलकर गौसमवर्धन और जैविक जीवन सेली को अपनाए धन्यवाद धरापड़ाम चैनल सब्सक्राइब करना न भूले